नमस्कार दोस्तों, कल supreme court के द्वारा एक ऐसा डिसीजन आया है जिसकी वजह से देश के अंदर जो अर्बन प्लानिंग है उसके ऊपर काफी बड़ा इंपैक्ट आ सकता है। आपको पता होगा हमारे देश में अभी भी अर्बन प्लानिंग को बहुत ज्यादा सीरियसली नहीं लिया जाता है। जो बिल्डिंग्स बनाई जाती हैं वहां पर बिल्डिंग बिल्डर्स जो हैं वो अपने मनमाने तरीके से यहां पर बिल्डिंग्स को खड़ा कर देते हैं। जो अथॉरिटीज हैं उसके साथ काफी सारा करप्शन देखने को मिलता है। लेकिन यहां पर supreme court ने यह डिसीजन लिया है कि नोएडा के अंदर ये जो दो टावर आप देख रहे हो 40 स्टोरी, जी हाँ 40 मंजिल के दो टावर हैं, इनको यहां पर डिमोलिश कर दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा। ये आप देख पाएंगे, Supreme Court orders Supertech to raze two Noida towers in three months, refund buyers. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि ये पूरा मामला है क्या, कब से चल रहा है, क्यों इसको तोड़ने की बात कही जा रही है और इसका इंपैक्ट क्या हमें देखने को मिल सकता है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, सिंपली आपको हमारे ऐप को डाउनलोड करना है या फिर study I Q dot com पर भी जा सकते हैं। वहां पर आपको बहुत कम दाम पर जितने भी कोर्सेज हैं उपलब्ध करा दिए जाते हैं। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हो क्या रहा है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। जैसा कि मैं आपसे कह रहा था, कल ही supreme court के द्वारा यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिसीजन आया है नोएडा के अंदर। अब देखिए यहां पर आप मैप देख सकते हो, ये दिल्ली आपको दिख रहा होगा और एनसीआर में आता है, आपको पता है नेशनल कैपिटल रीजन जो नोएडा है, ऊपर गाजियाबाद दिख रहा है, नीचे ये नोएडा वाला है। और ये एग्जैक्टली अगर आप इसकी लोकेशन देखोगे ना तो ये I think शायद सेक्टर 65 uh, उसी के आसपास है, शायद उसी में ही है। ये Supertech जो आपका ग्रुप है उनके द्वारा दो दो बिल्डिंग बनाई गया था जो कि 40-40 मंजिला का दो इमारत बनी थी। तो यहां पर supreme court ने कहा है कि जो रेगुलेशंस हैं, रूल्स रेगुलेशंस हैं, उनके उनका उल्लंघन किया गया है, फ्लाउट किया गया है। जो दो टावर के बीच में डिस्टेंस होना चाहिए, जैसे कि आप यहां पर देख सकते हो ये एक टावर है और ये जो दूसरा टावर है, तो दोनों टावर के बीच में जो डिस्टेंस होना चाहिए उसके रूल्स रेगुलेशंस का यहां पर उल्लंघन हुआ है। साथ ही साथ फायर सेफ्टी हो गया और बहुत सारी चीजें हैं जिसको देखकर यहां पर ये दोनों टावर को डिमोलिश कर दिया जाएगा, खत्म कर दिया जाएगा। और इसके अलावा एक चिंता की बात यह भी है, यहां पर supreme court ने बोला है कि ये जितनी भी चीजें की गई हैं वो नोएडा एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर किया गया है। नोएडा आपको पता होगा इसका फुल फॉर्म होता है new Okhla industrial development authority. Okhla आपको पता है कि दिल्ली में आता है, जो ओखला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वगैरह आपने सुना होगा, राइट, बहुत सारे इंडस्ट्रीज वगैरह पर हैं। तो नोएडा का फुल फॉर्म यह है बेसिकली। तो यहां पर नोएडा जो अथॉरिटी है जो कि उत्तर प्रदेश में है, उनके साथ मिलकर ये जो ग्रुप है उन्होंने कहीं ना कहीं कोल्यूजन किया और ये बिल्डिंग को बनाने की सहमति दे दी। यहां पर नोएडा अथॉरिटी ने अनुमति दे दी जबकि इसको देनी नहीं चाहिए थी। इसके अलावा यहां पर आप देख पाएंगे इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा बोला गया है, आई I mean कि ये जो पूरा केस था, ध्यान रखिएगा, पहले इलाहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा जजमेंट सुनाया गया था करीब सात साल पहले। जी हां, 2014 में ये जजमेंट आया था इलाहाबाद हाईकोर्ट में। बेसिकली अगर आप इस पूरे बिल्डिंग को ध्यान से देखो, मैं आपको थोड़ा समझाने की कोशिश करता हूं। पहले क्या था, जो ओरिजिनल प्लान था, ये जो पूरा प्लॉट आप बड़ा सा देख रहे हो ना यहाँ पर, यहाँ पर आपको ये छोटी छोटी बिल्डिंग्स भी दिख रही होंगी, ये भी आपकी नौ नौ दस दस मंजिला इमारत की बिल्डिंग है। तो पहले जब ओरिजिनल प्लान बनाया गया था Supertech के द्वारा इस पूरे कंपाउंड में, तो यहां पर बोला गया था कि सिर्फ ये वाले बिल्डिंग होगी। ओरिजिनली अगर आप देखो तो ये दो बड़ी इमारत का कोई प्लान नहीं था। तो आगे चलकर ये जो ओनर्स हैं बिल्डिंग बिल्डिंग के ओनर्स हैं, अलग अलग फ्लैट के जो ओनर्स हैं, उनको लगा कि इस तरह का जो दो टावर खड़ा किया जा रहा है ये कहीं ना कहीं सही नहीं है। और यहां पर जो रेसिडेंशियल वेलफेयर एसोसिएशन है आरडब्ल्यूए, दिल्ली के अंदर जो लोग रहते हैं उनको अच्छे से पता होगा आरडब्ल्यूए क्या होता है। बेसिकली उनके वेलफेयर के लिए एसोसिएशन होता है, एक प्रकार का ग्रुप आप कह सकते हो। तो उन्होंने बेसिकली ये पूरा केस दर्ज कर दिया और कहा कि ये जो दो बिल्डिंगें बनाई जा रही हैं वो सही नहीं है। तो ये पहले जजमेंट आया था इलाहाबाद हाई कोर्ट का, और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी 2014 में बोल दिया था कि ये दो टावर को खत्म कर देना चाहिए, डिमोलिश कर देना चाहिए। लेकिन यहां पर जो Supertech है, ये जो कंपनी है, वो चली गई supreme court. फिर supreme court ने यहां पर उसके ऊपर स्टे लगा दिया, कह दिया कि जिस तरह से यहां पर जो बना हुआ है, बेसिकली जब इलाहाबाद हाई कोर्ट का जजमेंट था तो ये अभी एक कंस्ट्रक्शन में चल रहा था और इसीलिए आप देख रहे होंगे ये पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हुआ है। तो supreme court ने उसके ऊपर स्टे लगा दिया और उसके ऊपर कुछ भी आगे नहीं बढ़ पाया। और फाइनली जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि supreme court का भी यहां पर जजमेंट आ गया है। अब यहां पर supreme court ने यह बोला है कि इस बिल्डिंग को तीन महीने के अंदर डिमोलिश कर देना चाहिए और यहां पर जो भी डिमोलिशन का, क्योंकि बहुत बड़ा खर्चा आएगा इस पूरे बिल्डिंग को, आप सोचो आसपास की जो बिल्डिंग है उनको नुकसान ना पहुंचे, बहुत प्रॉपर तरीके से करना होगा और इसके लिए जो भी खर्चा आएगा वो डेवलपर को देना होगा, मतलब Supertech यहां पर देगी। अब एक और क्वेश्चन है कि जिन लोगों ने अपना फ्लैट इसके अंदर बुक किया था उन सभी को उनका पैसा रिटर्न दिया जाएगा और 12% इंटरेस्ट के साथ दिया जाएगा। हर साल सालाना उनको 12% का इंटरेस्ट भी मिलेगा और यहां पर Supertech उनको रिफंड देगा। और साथ ही साथ यहां पर जो रेसिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन है, ये जो बिल्डिंग्स हैं जिन्होंने केस दर्ज किया था, उनको भी 2 करोड़ का यहां पर पेनल्टी पे करना होगा। मतलब कि ये जो Supertech है वो 2 करोड़ रुपए इनको देगा, क्योंकि बहुत लंबे समय से इन लोगों ने केस लड़ा, अपना टाइम दिया, तो 2 करोड़ रुपए रेसिडेंशियल वेलफेयर में चला जाएगा। अब यहां पर अगर आप देखोगे supreme court के जजमेंट में, तो जो बेंच है जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ और एम आर शाह, उन्होंने ये बोला कि उत्तर प्रदेश के अंदर ये दो इंपॉर्टेंट आपके एक्ट हैं, जैसे कि Uttar Pradesh industrial area development act 1976 और उत्तर प्रदेश अपार्टमेंट एक्ट 2010, तो दोनों का यहां पर उल्लंघन किया गया है। बेसिकली ये बनाए गए थे ताकि एनवायरमेंट का प्रोटेक्शन हो सके, लेकिन उसके बावजूद भी यहां पर रेसिडेंट्स के सेफ्टी को नजरअंदाज किया गया है, उनके वेलबींग को नजरअंदाज किया गया है और इसका कंस्ट्रक्शन का ऑर्डर दे दिया गया था। और supreme court बेसिकली यही कह रहा है कि ये जो इलीगल कंस्ट्रक्शन है इसको सीवियरली डील करना चाहिए, इसको हम इतने आसानी से जाने नहीं देंगे। और जो भी रेगुलेशंस वगैरह हैं उसको डेवलपर्स ने वॉयलेट तो किया ही है, लेकिन इसके साथ साथ जो अथॉरिटीज हैं नोएडा की उनको अपने साथ ले लिया, जो कि अगर ऐसा होने लगेगा, आप सोचो पूरे देश कर देश भर के अंदर, और जब हम अर्बन प्लानिंग की बात करते हैं तो किस प्रकार से हम अर्बन प्लानिंग को सही दिशा में ले जा सकेंगे, ये एक बहुत बड़ा कंसर्न है। और सेफ्टी स्टैंडर्ड हो गया, ये सारी तो चीजें हैं ही हैं, लेकिन इसके साथ साथ यहां पर आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि ये जो कंपनी है, ग्रुप है Supertech, जो कि इस पूरे बिल्डिंग को बना रही थी, ओनर थी, इनका क्या आर्गुमेंट था? देखिए, इनका यह कहना था कि हम कोई इलीगल काम नहीं कर रहे हैं। अब ऑब्वियसली बात है, कोई भी कंपनी यही कहेगी।
उन्होंने बेसिकली ये कहा कि हाई कोर्ट के अंदर हमने दो वजह से अपना केस हारा। सबसे पहला था डिस्टेंस क्राइटेरिया, मैंने आपको दिखाया ना जो दो टावर यहां पर लगे हुए हैं इन दोनों के बीच का डिस्टेंस, और यहां पर दूसरा एक मामला था वो कि जो बाकी के होम बायर्स हैं उनसे प्रॉपर कंसेंट नहीं लिया गया, जो आसपास के जो लोग हैं उनसे सही कंसेंट नहीं लिया गया। तो इसके लिए यहां पर Supertech का यह कहना था कि देखिए जहां तक डिस्टेंस का मामला है, जो दो टावर के डिस्टेंस का मामला है, इसको अगर आप देखोगे तो नोएडा के अंदर बहुत सारी बिल्डिंगें ऐसी हैं जो कि सिर्फ 6 टू 9 मीटर के बीच में है, ठीक है। जो दो बिल्डिंग के बीच में टावर का डिस्टेंस है, बहुत सारी ऐसी बिल्डिंग है। मतलब Supertech आर्ग्यूमेंट दे रहा था कि नोएडा में ऑलरेडी बहुत सारी बिल्डिंग प्रेजेंट है जहां पर 6 टू 9 मीटर का ही डिस्टेंस देखने को मिल रहा है, और हमारा जो डिस्टेंस है, ये जो 40-40 टावर के बनाए गए हैं बिल्डिंग्स, उनके बीच में डिस्टेंस 9.88 मीटर्स का है। तो ये कहना कि हमने डिस्टेंस मेंटेन नहीं किया ये गलत है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि 2010 का जो पूरा ऑर्डर आया था नोएडा के अंदर, उसके अंदर ये बोला गया कि आपको आई थिंक शायद 16 या 17 मीटर का फासला रखना है दोनों के बीच में। और इसके अलावा ये जो Supertech ग्रुप है उसका ये भी कहना था कि जब हमें ये सैंक्शंस मिला नोएडा अथॉरिटी से ये बिल्डिंग्स बनाने का, ये 40 टावर के बिल्डिंग्स बनाने का, और जब कंस्ट्रक्शन हमने स्टार्ट किया था उसके पहले तो ये रेसिडेंशियल वेलफेयर एसोसिएशन होता भी नहीं था। इन्होंने आगे चलकर ये पूरा एसोसिएशन बनाया और हमारे ऊपर केस दर्ज किया है। और Supertech का ये भी कहना है कि इनिशियली करीब 633 लोगों ने यहां पर जो बुक किया था फ्लैट्स को इस पूरे टावर के अंदर, उसमें से 133 ऑलरेडी मूव आउट हो चुके हैं दूसरे प्रोजेक्ट के अंदर, 248 लोगों ने ऑलरेडी रिफंड ले लिया है और सिर्फ 252 ऐसे लोग हैं जिनका अभी भी बुकिंग इसके अंदर बाकी है। इसके अलावा यह भी मैं आपको बताता हूं कि जो नोएडा की अथॉरिटी है वो क्या कह रही थी supreme court के अंदर। देखिए उनका यह कहना था कि देखिए हमने जो भी सैंक्शन किया है, मतलब Supertech को अनुमति दी थी, उसमें बेसिकली जो भी रूल्स रेगुलेशन था उसी के आधार पर दिया था। अब देखिए इसको थोड़ा सा समझने की आवश्यकता है। यहां पर नोएडा की अथॉरिटी यह कह रही है कि जो डिस्टेंस की बात कही गई है ना, वो डिस्टेंस ब्लॉक के बारे में कहा गया है। अब समझो, अब मान मान लो एक बहुत बड़ा लैंड है, एक पूरा कंपाउंड है, ठीक है। अब इसमें कई सारे ब्लॉक हो सकते हैं, एक ब्लॉक ये हो गया, दूसरा ब्लॉक ये हो गया, तीसरा ब्लॉक ये हो सकता है, फिर चौथा नीचे हो सकता है, बहुत सारे ब्लॉक हो सकते हैं और एक ब्लॉक में तीन बिल्डिंगें बनाई जा सकती हैं। तो नोएडा की अथॉरिटी ये कह रही थी कि एक ब्लॉक के अंदर कितने बिल्डिंगें होगी ये तो खुद जो बिल्डर है वो डिसाइड करेगा, Supertech डिसाइड करेगा। तो यहां पर Supertech ने डिसाइड किया कि एक ब्लॉक के अंदर हम दो टावर बनाएंगे, तो वो जैसे चाहे बना सकता है। दो टावर के बीच में डिस्टेंस को लेकर हमने यहां पर कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं बनाया है। बेसिकली हमने ब्लॉक के बीच में जो डिस्टेंस है उसको लेकर रूल्स एंड रेगुलेशन बनाया है। नोएडा की अथॉरिटी ये कह रही थी, लेकिन supreme court का यह कहना था कि देखिए आप इस तरह के तर्क नहीं दे सकते हो। बेसिकली यहां पर डिस्टेंस बोलने का मतलब क्या है, अब जैसे कि सपोज, जैसे कि आपने देखा होगा कॉन्स्टिट्यूशन की भी जब चर्चा होती है, जब हम बात करते हैं आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ की, तो राइट टू लाइफ को लेकर supreme court ने आगे चलकर बहुत सारे जजमेंट दिए हैं कि उसके अंदर आपका राइट टू एयर भी आएगा, राइट टू वाटर हो गया, बहुत सारे आपने देखा होगा कि यहां पर जजमेंट आए हैं। वैसे अगर आपको बोला जाता है कि आप जब सड़क क्रॉस कर रहे हो तो जेब्रा क्रॉसिंग पर ही सड़क क्रॉस कर सकते हो, लेकिन ऐसा थोड़ी है कि जब गाड़ियां वहां से गुजर रही हैं, ग्रीन लाइट है, ट्रैफिक लाइट ग्रीन है, तब थोड़ी आप क्रॉस कर पाओगे। जब आपका आपका जो वॉकिंग का ये वाला ग्रीन लाइट होगा तभी आप क्रॉस कर सकते हो ना। तो ये स्वाभाविक सी बात है कि जब हम डिस्टेंस की बात करते हैं, supreme court का ये कहना था, तो बेसिकली हम उसके अंदर ये देख रहे हैं कि जो लोगों का एंटाइटलमेंट है, लोगों को क्या चाहिए, वेंटिलेशन चाहिए, प्रॉपर लाइट चाहिए, एयर चाहिए, लेकिन आप इतना ज्यादा क्लोज बिल्डिंग बना दोगे इस तरह से और आसपास के जो लोग हैं उनको परेशानी होने लगेगी, तो ये सही नहीं होगा। इसके अलावा यहां पर supreme court ने यह कहा कि प्राइवेसी का भी मामला आता है, इसके अलावा जो फायर सेफ्टी वगैरह है वो भी पूरा मामला है। तो आप ये तर्क नहीं दे सकते कि एक ब्लॉक ये है और फिर दूसरा ब्लॉक के बीच में डिस्टेंस की बात कर रहे हैं। यहां पर जो डिस्टेंस है वो बिल्डिंग्स के बीच में भी डिस्टेंस होना चाहिए। तो ये supreme court ने नतीजा निकाला ऐसा, और नोएडा का जो नोएडा अथॉरिटी का जो पूरा तर्क दिया जा रहा था उसको भी यहां पर खारिज कर दिया गया है। और इसके अलावा supreme court ने एक और चीज बोला, ये भी कहा कि जो बाकी के 15 टावर्स हैं, यहां पर जो अलग-अलग बिल्डिंग्स आप टावर्स देख रहे हो ना यहां पर, ये बाकी के भी जो 15 टावर्स हैं वहां पर जो फ्लैट बायर्स हैं उनको सही सही यहां पर कम्युनिकेशन नहीं दिया गया। उनको ये बोला गया था, ये जो बाकी के बिल्डिंग के ओनर्स हैं उनको ये बोला गया कि ये वाला जो दो टावर आएगा वो कंप्लीटली इंडिपेंडेंट होगा, वो आपके कंपाउंड में नहीं आएगा। लेकिन आगे चलकर पता चलता है कि वहीं पर इसको बना दिया गया। तो ये जितनी भी सारी चीजें थी मैंने आपको बताया, इसको देखकर supreme court ने यह कहा कि इन जो दो टावर है इसको डिमोलिश करना पड़ेगा। आई होप कि अब आपको सारे तर्क समझ में आ गए होंगे। लेकिन जाने से पहले यहां पर एक और चीज supreme court के द्वारा बोली गई, वो था अर्बन डेवलपमेंट को लेकर। मैंने आपको बताया ना, देश के अंदर जो अनऑथोराइज्ड कंस्ट्रक्शन है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। और इवन जो supreme court का जो डायरेक्ट हमला है वो वो आपका अथॉरिटीज के ऊपर भी था कि किस तरह से जो अथॉरिटीज हैं वो यहां पर डेवलपर के साथ मिलकर कल्यूजन करती हैं, एक प्रकार से करप्शन करती हैं और इस तरह का अनप्रॉपर तरीके से अर्बन प्लानिंग किया जाता है जो कि नहीं होना चाहिए। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्योंकि हम अर्बन प्लानिंग की बात कर रहे हैं, अर्बन डेवलपमेंट की बात कर रहे हैं, तो क्या आप बता सकते हो कि देश के अंदर ये जो चार राज्य मैंने दिए हैं इनमें से कहां पर सबसे हाईएस्ट अर्बन डेंसिटी आपको देखने को मिलेगी? ठीक है, सबसे हाईएस्ट अर्बन डेंसिटी, इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर ले सकते हैं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं, simply you have to download our app या फिर study I Q dot com पर भी जाइए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.